विजयपुर थाना अंतर्गत पंचूडल गांव में विधवा प्रेम कंवर की हत्या में शार्प और हेवी वेपन का इस्तेमाल हुआ था। इसमें कुल्हाड़ी और तलवार भी संभव है। मौके पर संघर्ष के तथ्य सामने आने के बाद बदमाशों के एक से अधिक होने की आशंका जताई गई है। मेडिकल बोर्ड से कराए गए पोस्टमार्टम के बाद प्रारंभिक तथ्यों में यह बात तो कहकर सामने आई। दरअसल जिस बेरहमी से 50 वर्षीय प्रेम कंवर को मौत के घाट उतारा गया, उससे इस हत्याकांड में एक से अधिक लोगों के शामिल होने की आशंका है। गर्दन पर तत्काल ही धारदार हथियार से दूसरा वार कर प्रेम कंवर का सिर धड़ से अलग कर दिया गया। शरीर का सारा खून निकलने पर मौके पर ही वह मर चुका था। ऐसे में पोस्टमार्टम के दौरान उसके शरीर में खून की एक बूंद तक नहीं मिली। मेडिकल जूरिस्ट और बोर्ड के सदस्य डॉक्टर संजय पारिक ने बताया कि धारदार और हैवी वेपन का सहारा लिया, जिसमें कुल्हाड़ी और तलवार भी हो सकती है। गर्दन की हड्डी चाकू या किसी हल्के हथियार से नहीं काटी जा सकती। उसके एक हाथ पर रगड़ के निशान भी मिले जो काले पड़ चुके थे। बालों का एक गुच्छा भी था। यह तथ्य मौके पर संघर्ष होना दर्शाते हैं। अपने बचाव में पुराना प्रेम कंवर के हाथ रगड़ा गया, वहीं हथियारों द्वारा उसके बाद भी खींचे गए, उसी से बालों का गुच्छा बना। संघर्ष की स्थिति में किसी एक व्यक्ति द्वारा किसी की गर्दन काटकर हत्या करना मुश्किल है। प्रेम कंवर की हाइट और पर्सनैलिटी को देखते हुए एक व्यक्ति द्वारा उसे काबू में करना मुश्किल माना गया है। पुलिस सूत्रों ने भी इस हत्याकांड में एक से अधिक लोगों के शामिल होने की संभावना जताई है।